दूसरा अध्याय, सब उपदेश थोड़े में, आत्मज्ञान और समत्व बुद्धि। खंड एक, Geeta की परिभाषा। भाइयों, पिछली बार हमने अर्जुन के विषाद योग को देखा। जब अर्जुन के जैसी ऋजुता और हरिशरणता होती है तो फिर विषाद का भी योग बनता है। इसी को हृदय मंथन कहते हैं। Geeta की इस भूमिका को मैंने उसके संकल्पकार के अनुसार अर्जुन विषाद योग जैसा विशिष्ट नाम न देते हुए विषाद योग जैसा सामान्य नाम दिया है, क्योंकि Geeta के लिए अर्जुन एक निमित्त मात्र है। यह नहीं समझना चाहिए कि पंढरपुर के पांडुरंग का अवतार सिर्फ पुंडलीक के लिए हुआ, क्योंकि हम देखते हैं कि पुंडलीक के निमित्त से वह हम जड़ जीवों के उद्धार के लिए आज हजारों वर्षों से खड़ा है। इसी प्रकार Geeta की दया अर्जुन के निमित्त से क्यों न हो, हम सबके लिए है। अतः Geeta के पहले अध्याय के लिए विषाद योग जैसा सामान्य नाम ही शोभा देता है। यह Geeta रूपी वृक्ष यहाँ से बढ़ते बढ़ते अंतिम अध्याय में प्रसाद योग रूपी फल को प्राप्त होने वाला है। ईश्वर की इच्छा होगी तो हम भी अपनी इस कारावास की मुद्दत में वहां तक पहुंच जाएंगे। दूसरे अध्याय से Geeta की शिक्षा का आरंभ होता है। शुरू में ही भगवान जीवन के महासिद्धांत बता रहे हैं। इसमें उनका आशय ये है कि यदि शुरू में ही जीवन के वे मुख्य तत्व गले उतर जाएं जिनके आधार पर जीवन की इमारत खड़ी करनी है, तो आगे का मार्ग सरल हो जाएगा। दूसरे अध्याय में आने वाले शब्द सांख्य बुद्धि का अर्थ मैं करता हूं जीवन के मूलभूत सिद्धांत। इन मूल सिद्धांतों को अब हमें देखना है, परंतु इसके पहले यदि हम इस सांख्य शब्द के प्रसंग से पारिभाषिक शब्दों के अर्थ का थोड़ा स्पष्टीकरण कर लें तो अच्छा होगा। Geeta पुराने शास्त्रीय शब्दों को नए अर्थों में प्रयुक्त करने की आदि है। पुराने शब्दों पर नए अर्थ की कलम लगाना विचार क्रांति की अहिंसक प्रक्रिया है। व्यासदेव इस प्रक्रिया में सिद्धहस्त हैं। इससे Geeta के शब्दों को व्यापक सामर्थ्य प्राप्त हुआ और वह तरोताजा बनी रही। अनेक विचारक अपनी अपनी आवश्यकता और अनुभव के अनुसार उसमें से अनेक अर्थ ले सके। अपनी अपनी भूमिका पर ये सब अर्थ सही हो सकते हैं और उनमें विरोध किए बिना हम स्वतंत्र अर्थ भी कर सकते हैं, ऐसी मेरी दृष्टि है। इस सिलसिले में उपनिषद में एक सुंदर कथा है। एक बार देव, दानव और मानव तीनों प्रजापति के पास उपदेश के लिए पहुंचे। प्रजापति ने सबको एक ही अक्षर बताया, दा। देवों ने कहा, हम देवता लोग कामी हैं, हमें विषय भोगों की चोट लग गई है, अतः हमें प्रजापति ने दा अक्षर के द्वारा दमन करने की सीख दी है। दानवों ने कहा, हम दानव बड़े क्रोधी और दयाहीन हो गए हैं, हमें दा अक्षर के द्वारा प्रजापति ने यह शिक्षा दी है कि दया करो। मानवों ने कहा, हम मानव बड़े लोभी और धन संचय के पीछे पड़े हैं, हमें दा अक्षर के द्वारा दान करने का उपदेश प्रजापति ने दिया है। प्रजापति ने सभी के अर्थों को ठीक माना, क्योंकि सबने उनको अपने अनुभव से प्राप्त किया था। Geeta की परिभाषा करते समय उपनिषद की यह कथा हमें ध्यान में रखनी चाहिए। अध्याय दो, खंड दो, जीवन सिद्धांत। एक, देह से स्वधर्माचरण।
दूसरे अध्याय में जीवन के तीन महासिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। एक, आत्मा की अमरता और अखंडता। दो, देह की क्षुद्रता। और तीन, स्वधर्म की अबाध्यता। इनमें स्वधर्म का सिद्धांत कर्तव्य रूप है और शेष दो ज्ञातव्य हैं। पिछली बार मैंने स्वधर्म के संबंध में कुछ कहा था। स्वधर्म हमें निसर्गतः प्राप्त होता है। स्वधर्म को कहीं खोजने नहीं जाना पड़ता। ऐसी बात नहीं है कि हम आकाश से गिरे और धरती पर संभले। हमारा जन्म होने से पहले भी ये समाज था। हमारे माँ बाप थे, अड़ोसी पड़ोसी थे। इस प्रवाह में हमारा जन्म होता है। अतः जिन माँ बाप की कोख से मैं जन्मा हूँ, उनकी सेवा करने का धर्म मुझे जन्मता ही प्राप्त हो गया है और जिस समाज में मैंने जन्म लिया, उसकी सेवा करने का धर्म भी मुझे इस क्रम से अपने आप ही प्राप्त हो गया है। सच तो ये है कि हमारे जन्म के साथ ही हमारा स्वधर्म भी जन्मता है, बल्कि यह भी कह सकते हैं कि वह तो हमारे जन्म के पहले से ही हमारे लिए तैयार रहता है, क्योंकि वह हमारे जन्म का हेतु है। हमारा जन्म उसी की पूर्ति के लिए होता है। कोई कोई स्वधर्म को पत्नी की उपमा देते हैं और कहते हैं, जैसे पत्नी का संबंध अविच्छेद्य माना गया है, वैसे ही यह स्वधर्म संबंध भी अविच्छेद्य है। लेकिन मुझे यह उपमा भी गौण मालूम होती है। मैं स्वधर्म के लिए माता की उपमा देता हूँ। मुझे अपनी माता का चुनाव इस जन्म में करना बाकी नहीं रहा। वह पहले ही निश्चित हो चुकी है। चाहे कैसी भी क्यों ना हो, अब टाली नहीं जा सकती। ऐसी ही स्थिति स्वधर्म की है। इस जगत में हमारे लिए स्वधर्म के अतिरिक्त दूसरा कोई आश्रय नहीं है। स्वधर्म को टालने की इच्छा करना मानो स्व को ही टालने जैसा आत्मघातकीपन है। स्वधर्म के सहारे ही हम आगे बढ़ सकते हैं। अतः यह स्वधर्म का आश्रय कभी किसी को नहीं छोड़ना चाहिए। यह जीवन का एक मूलभूत सिद्धांत स्थिर होता है। स्वधर्म हमें इतना सहज प्राप्त है कि हमसे अपने आप उसी का पालन होना चाहिए, परंतु अनेक प्रकार के मोहों के कारण ऐसा होता नहीं अथवा बड़ी कठिनाई से होता है, और अगर हुआ भी तो उसमें विष, अनेक प्रकार के दोष मिल जाते हैं। स्वधर्म के मार्ग में कांटे बिखेरने वाले मोहों के बाहरी रूपों की तो कोई गिनती ही नहीं है। फिर भी जब हम उनकी छानबीन करते हैं तो उन सब की तह में एक बात मुख्य दिखाई देती है, संकुचित और छिछली देह बुद्धि। मैं और मेरे शरीर से संबंध रखने वाले व्यक्ति, बस इतनी ही मेरी व्याप्ति, मेरा फैलाव है। इस दायरे के बाहर जो भी हैं, वे सब मेरे लिए गैर अथवा दुश्मन हैं। यह देह बुद्धि भेद की ऐसी दीवार खड़ी कर देती है। और तारीफ यह कि जिन्हें मैंने मैं अथवा मेरे माना है, वह उनके भी केवल शरीर ही देख पाती है। देह बुद्धि के इस दोहरे पेंच में पड़कर हम तरह तरह के छोटे डबरे बनाने लगते हैं। प्रायः सब लोग इसी कार्यक्रम में लगे रहते हैं। इनमें किसी का डबरा बड़ा तो किसी का छोटा, परंतु है आखिर वह डबरा ही। इस शरीर की चमड़ी के जितनी ही उसकी गहराई।
कोई कुटुंबाभिमान का डबरा बनाकर रहता है तो कोई देशाभिमान का। ब्राह्मण ब्राह्मणेतर नाम का एक डबरा, हिंदू मुसलमान नाम का दूसरा, ऐसे एक दो नहीं अनेक डबरे बने हुए हैं। जिधर देखिए उधर ये ही डबरे। हमारी इस जेल में भी तो राजनैतिक कैदी और दूसरे कैदी इस तरह के डबरे बने ही हैं, मानो इसके बिना हम जी ही नहीं सकते। परंतु इसका नतीजा यही कि हीन विचारों के कीड़ों की बाढ़ आ जाती है और स्वधर्म रूपी आरोग्य का नाश होता है। अध्याय दो, खंड तीन, जीवन सिद्धांत दो, देहातीत आत्मा का भान। ऐसी दशा में स्वधर्म निष्ठा अकेली पर्याप्त नहीं होती। उसके लिए दो और सिद्धांत जागृत रखने पड़ते हैं। एक तो यह कि मैं यह मरियल देह नहीं हूं, देह तो केवल ऊपर की क्षुद्र पपड़ी है, और दूसरा यह कि मैं कभी न मरने वाला अखंड और व्यापक आत्मा हूं। इन दोनों को मिलाकर एक पूर्ण तत्व ज्ञान होता है। यह तत्व ज्ञान Geeta को इतना आवश्यक जान पड़ता है कि Geeta पहले उसी का आवाहन करती है और स्वधर्म का अवतार बाद में करती है। कुछ लोग पूछते हैं कि तत्व ज्ञान संबंधी ये श्लोक प्रारंभ में ही क्यों, परंतु मुझे लगता है कि Geeta में यदि कोई श्लोक ऐसे हैं जिनकी जगह बिल्कुल नहीं बदली जा सकती तो वे यही श्लोक हैं। इतना तत्व ज्ञान यदि मन में अंकित हो जाए तो फिर स्वधर्म बिल्कुल भारी नहीं पड़ेगा। यही नहीं, स्वधर्म के अतिरिक्त कुछ और करना भारी मालूम पड़ेगा। आत्म तत्व की अखंडता और देह की शुद्रता, इन बातों को समझ लेना कोई कठिन नहीं है, क्योंकि ये दोनों सत्य वस्तुएं हैं। परंतु हमें उनका विचार करना होगा, मन में बार बार उनका मंथन करना होगा। इस चर्म के महत्व को घटाकर हमें आत्मा को महत्व देना सीखना होगा। यह देह तो पल पल बदलती रहती है। बचपन, जवानी और बुढ़ापा, इस चक्र का अनुभव किसे नहीं है। आधुनिक वैज्ञानिकों का तो कहना है कि सात साल में शरीर बिल्कुल बदल जाता है और पुराने खून की एक बूंद भी शेष नहीं रहती। हमारे पूर्वज मानते थे कि बारह वर्ष में पुराना शरीर मर जाता है और इसलिए प्रायश्चित, तपश्चर्या, अध्ययन आदि की भी मियाद बारह बारह वर्ष की रखते थे। बहुत वर्ष की जुदाई के बाद जब कोई बेटा अपनी माँ से मिला तो माँ उसे पहचान न सकी। ऐसे किस्से हम सुनते रहते हैं। तो क्या यही प्रतिक्षण बदलने वाला प्रतिक्षण मरणशील देह तेरा रूप है? रात दिन जहां मलमूत्र की नालियां बहती हैं और तुझ जैसा जबरदस्त धोने वाला मिल जाने पर भी जिसका अस्वच्छता का व्रत छूटता ही नहीं, क्या वही तू है? वह अस्वच्छ तू उसे साफ रखने वाला, वह रोगी तू उसे दवा पानी देने वाला, वह साढ़े तीन हाथ की जगह घेरे हुए तू त्रिभुवन विहारी, वह नित्य परिवर्तनशील तू उसके परिवर्तन को देखने वाला, वह मरने वाला तू उसके मरण का व्यवस्थापक। तेरा और उसका भेद इतना स्पष्ट होते हुए भी तू इतना संकुचित क्यों कर बनता है? यह क्यों कहता है कि इस देह से जितने संबंध हैं वे ही मेरे हैं, और इस देह की मृत्यु के लिए इतना शोक भी क्यों करता है? भगवान पूछते हैं कि अरे, देह का नाश क्या शोक करने जैसी बात है?
देह तो कपड़े की तरह है, पुराने फट जाते हैं, इसी से तो नए धारण किए जा सकते हैं। यदि कोई एक शरीर आत्मा से सदा के लिए चिपका रहता तो आत्मा की बुरी गति होती, सारा विकास रुक जाता, आनंद हवा हो जाता और ज्ञान प्रभा मंद पड़ जाती। अतः देह का नाश शोचनीय नहीं। हाँ, यदि आत्मा का नाश होता तो अलबत्ता वो एक शोचनीय बात होती, पर वो तो अविनाशी है। वो तो मानो एक अखंड बहता हुआ झरना है, उस पर अनेक देह आते जाते हैं। इसलिए देह के नाते रिश्तों के चक्कर में पड़कर शोक करना और ये मेरे तथा ये पराये हैं, ऐसे भेद या टुकड़े करना सर्वथा अनुचित है। ये सारा ब्रह्मांड मानो एक सुंदर बुनी हुई चादर है। कोई छोटा बच्चा जैसे हाथ में कैंची लेकर चादर के टुकड़े टुकड़े कर देता है, वैसे ही इस देह के जितनी कैंची लेकर उस विश्वात्मा के टुकड़े करना कितना लड़कपन और कितनी हिंसा है। सचमुच ये बड़े दुख की बात है कि जिस भारत भूमि में ब्रह्म विद्या ने जन्म पाया, उसी में इन छोटे बड़े गुटों, फिरकों और जातियों की चारों ओर भरमार दिखाई देती है। और मरने का तो इतना भय हमारे मन में घर कर गया है कि वैसा शायद ही कहीं दूसरी जगह हो। इसमें कोई शक नहीं कि दीर्घकालीन परतंत्रता का यह परिणाम है, परंतु ये बात भूल जाने से भी काम नहीं चलेगा कि वो भय भी इस परतंत्रता का एक कारण है। मरण शब्द भी हमें नहीं सुहाता। मरण का नाम लेना ही हमें अमंगल मालूम होता है। ज्ञानदेव को बड़े दुख के साथ लिखना पड़ा है, अगा मरहा बोलू न साहती, आणी मेलिया तरी रड़ती। जब कोई मर जाता है तो कितना रोना चिल्लाना मचाते हैं, मानो वो हमारा एक कर्तव्य ही हो। किराए पर रोने वाले बुलाने तक बात जा पहुंची है। मृत्यु निकट आ जाने पर भी हम रोगी को नहीं बताते। यदि डॉक्टर ने कह दिया हो कि ये नहीं बचेगा तो भी रोगी को भ्रम में रखेंगे। खुद डॉक्टर भी साफ साफ नहीं कहेगा, आखिरी दम तक गले में दवा उड़ेलता रहेगा। इसके बजाय यदि सच्ची बात बताकर धीरज दिलासा देकर उसे ईश्वर स्मरण की ओर लगाया जाए तो कितना उपकार हो। किंतु उन्हें डर लगता है कि कहीं धक्के से ये मटका पहले ही न फूट जाए। परंतु भला क्या निश्चित समय से पहले ये मटका फूटने वाला है? और फिर जो मटका दो घंटे बाद फूटने वाला है वो थोड़ा पहले ही फूट गया तो क्या बिगड़ गया? इसके माने ये नहीं कि हम कठोर हृदय और प्रेम शून्य बन जाएं, किंतु देहाशक्ति प्रेम नहीं है। उल्टे देहाशक्ति को दूर किए बिना सच्चे प्रेम का उदय नहीं होता। जब देहाशक्ति दूर होगी तब ये मालूम होगा कि देह तो सेवा का एक साधन है, और तब देह को उसके योग्य प्रतिष्ठा भी प्राप्त होगी। परंतु आज तो हम देह की पूजा को ही अपना साध्य मान बैठे हैं। हम ये बात भी भूल गए हैं कि साध्य तो स्वधर्माचरण है। स्वधर्माचरण के लिए देह को संभालना चाहिए, उसे खिलाना पिलाना चाहिए। केवल जीभ के चोचले पूरे करने की जरूरत नहीं। चम्मच से चाहे हलवा परोसो चाहे दाल भात, उसे उसका कोई सुख दुख नहीं। ऐसी ही स्थिति जीभ की भी होनी चाहिए। उसे रस ज्ञान तो हो पर सुख दुख ना हो। शरीर का भाड़ा शरीर को चुका दिया, बस खत्म। चरखे से सूत काट लेना है, इसलिए उसमें तेल देने की आवश्यकता है। इसी तरह शरीर से काम लेना है, इसलिए उसमें कोयला डालना जरूरी है।
इस प्रकार यदि हम देह का उपयोग करें तो मूलतः क्षुद्र होने पर भी उसका मूल्य बढ़ सकता है और उसे प्रतिष्ठा प्राप्त हो सकती है। लेकिन हम देह को साधन रूप से काम में न लाकर उसी में डूब जाते हैं और आत्मसंकोच कर लेते हैं। इससे ये देह जो पहले से ही नगण्य है और भी अधिक क्षुद्र बन जाती है। इसलिए संतजन जोर देकर कहते हैं, देह आणी देह संबंधे निंदावी, इतरे वंदावी श्वान सूकरे। देह और देह संबंध निंदे हैं, अन्य श्वान सूकर आदि भी वंदे हैं। अरे तू इस देह की और देह से जिनका संबंध आया है उन्हीं की दिन रात पूजा मत कर, दूसरों को भी पहचानना सीख। संत इस प्रकार से हमें व्यापक होने की सीख देते हैं। हम अपने आप्त इष्ट मित्रों के अतिरिक्त दूसरों के पास अपनी आत्मा जरा ले जाते हैं क्या? जीव जीवांत घालावा, आत्मा आत्म्यांत मिसड़ावा। जीव में जीव उड़े लें, आत्मा में आत्मा मिलाएं, ऐसा हम करते हैं क्या? अपने आत्महंस को इस पिंजरे के बाहर की हवा खिलाते हैं क्या? क्या कभी मन में ऐसा आता है कि अपने माने हुए दायरे को पार कर कल मैंने नए दस मित्र बनाए, आज पंद्रह हुए, कल पचास होंगे, और ऐसा करते करते एक दिन सारा विश्व ही मेरा और मैं विश्व का, इस प्रकार अनुभव करने लगूंगा। हम जेल से अपने नाते रिश्तेदारों को पत्र लिखते हैं, इसमें क्या विशेषता है? किंतु जेल से छूटे हुए किसी नए मित्र, राजनैतिक कैदी नहीं, चोर कैदी को पत्र लिखेंगे क्या? हमारी आत्मा व्यापक होने के लिए छटपटाती रहती है। वो चाहती है कि सारे जगत को गले लगा लें, परंतु हम उसे बंद कर देते हैं। आत्मा को हमने कैद कर रखा है, उसकी याद भी हमें नहीं होती। सवेरे से लेकर शाम तक हम देह की सेवा में लगे रहते हैं। दिन रात यही विचार कि मेरा ये शरीर कितना मोटा हुआ या कितना दुबला हो गया। मानो संसार में कोई दूसरा आनंद ही नहीं रह गया। भोग और स्वाद का आनंद तो पशु भी लेते हैं। अब त्याग का और स्वाद तोड़ने का आनंद भी लोगे या नहीं? स्वयं भूख से पीड़ित होते हुए भी भरी थाली दूसरे भूखे मनुष्य को दे देने में जो आनंद है, उसका अनुभव करो, उसके स्वाद को चखो। माँ जब बच्चे के लिए कष्ट उठाती है तब उसे इस मिठास का थोड़ा सा स्वाद चखने को मिलता है। मनुष्य अपना कहकर जो संकुचित दायरा बनाता रहता है, उसमें भी उसका उद्देश्य अनजाने ये रहता है कि वो आत्मविकास का स्वाद चखे, क्योंकि देहबद्ध आत्मा कुछ देर के लिए थोड़ी उसके बाहर निकलती है, परंतु ये बाहर आना किस प्रकार का है? ठीक वैसा जैसा कि जेल की कोठरी के कैदी का काम के बहाने जेल के अहाते में आना। परंतु आत्मा का काम इतने से नहीं चलता। आत्मा को तो मुक्तानंद चाहिए। सारांश। एक, साधक को चाहिए कि वो अधर्म और परधर्म के टेढ़े रास्ते को छोड़कर स्वधर्म का सहज और सरल मार्ग पकड़े। स्वधर्म का पल्ला वो कभी न छोड़े। दो, देह क्षणभंगुर है, ये समझकर उसका उपयोग स्वधर्म के लिए ही करे। जब आवश्यकता हो तो उसे स्वधर्म के लिए त्यागने में भी संकोच न करे। तीन, आत्मा की अखंडता और व्यापकता का भान सतत जागृत रखे और चित्त से स्व पर के भेद को निकाल डाले। जीवन के ये मुख्य सिद्धांत भगवान बताते हैं। जो मनुष्य इनके अनुसार आचरण करेगा वो निस्संदेह एक दिन नरदेहाचे निसाधने सच्चिदानंद पदवी घेणे, नरदेह रूपी साधन के द्वारा सच्चिदानंद पद के अनुभव को प्राप्त करेगा। दूसरा अध्याय, खंड चार, दोनों का मेल साधने की युक्ति, फल त्याग। भगवान ने जीवन के सिद्धांत तो बताए, किंतु केवल सिद्धांत बता देने से काम पूरा नहीं होता। Geeta में वर्णित ये सिद्धांत तो उपनिषदों और स्मृतियों में पहले से ही थे। Geeta ने उन्हीं को फिर से उपस्थित किया। इसमें Geeta की अपूर्वता नहीं है। उसकी अपूर्वता तो ये बतलाने में है कि इन सिद्धांतों को आचरण में कैसे लाएं। इस महाप्रश्न को हल करने में ही Geeta की कुशलता है। जीवन के सिद्धांतों को व्यवहार में लाने की जो कला या युक्ति है उसी को योग कहते हैं। सांख्य का अर्थ है सिद्धांत अथवा शास्त्र और योग का अर्थ है कला। ज्ञानदेव अपनी साक्षी देते हैं, योगियां साध ली जीवन कला। योगियों ने जीवन कला साध ली है। Geeta सांख्य और योग, शास्त्र और कला दोनों से परिपूर्ण है। शास्त्र और कला दोनों के योग से जीवन सौंदर्य खिलता है। कोरा शास्त्र हवा में रहेगा। संगीत का शास्त्र समझ तो लिया, किंतु यदि कंठ से संगीत को प्रकट करने की कला न सधी तो नाद ब्रह्म की सजावट नहीं होगी। यही कारण है कि भगवान ने सिद्धांतों के साथ साथ उनका विनियोग सिखाने वाली कला भी बताई है। भला कौन सी है वो कला? देह को तुच्छ मानकर आत्मा की अमरता और अखंडता पर दृष्टि रखकर स्वधर्म का आचरण करने की कौन सी है वो कला? जो कर्म करते हैं उनकी वृत्ति दोहरी होती है। एक ये कि अपने कर्म का फल हम अवश्य चखेंगे, वो हमारा अधिकार है। इसके विपरीत दूसरी ये कि यदि हमें फल चखने को ना मिले तो हम कर्म ही नहीं करेंगे। Geeta तीसरी ही वृत्ति बताती है। वो कहती है, कर्म तो अवश्य करो, पर फल में अपना अधिकार मत मानो। जो कर्म करता है उसे फल का अधिकार अवश्य है, परंतु तुम उस अधिकार को स्वेच्छा से छोड़ दो। रजोगुण कहता है, लूंगा तो फल के सहित ही लूंगा, और तमोगुण कहता है, छोड़ूंगा तो कर्म समेत ही छोड़ूंगा।
ये दोनों एक दूसरे के भाई ही हैं। अतः तुम इन दोनों से ऊपर उठकर शुद्ध सत्वगुणी बनो, अर्थात कर्म तो करो और फल को छोड़ दो, और फल को छोड़कर कर्म करो। पहले और पीछे कहीं भी फल की इच्छा मत रखो। फल की इच्छा न रखो, ऐसा कहते हुए Geeta ये भी जताती है कि कर्म उत्कृष्ट होना चाहिए। सकाम पुरुष के कर्म की अपेक्षा निष्काम पुरुष का कर्म अधिक अच्छा होना चाहिए। ये अपेक्षा उचित ही है, क्योंकि सकाम पुरुष तो फलासक्त है, इसलिए फल संबंधी स्वप्न चिंतन में उसका थोड़ा बहुत समय और शक्ति अवश्य लगेगी, परंतु फलेच्छा रहित पुरुष का तो प्रत्येक क्षण और सारी शक्ति कर्म में ही लगी रहेगी। नदी को छुट्टी नहीं, हवा को विश्राम नहीं, सूर्य सदैव जलना ही जानता है। इसी प्रकार निष्काम करता सतत सेवा कर्म को ही जानता है। यदि ऐसे निरंतर कर्मरत पुरुष का कर्म उत्कृष्ट न होगा तो किसका होगा? फिर चित्त की समता एक बड़ा ही कुशल गुण है, और वो तो निष्काम पुरुष की बपौती ही है। किसी बिल्कुल बाहरी कारीगरी के काम में भी हस्त कौशल के साथ यदि चित्त के समत्व का योग हो तो जाहिर है कि वो काम और भी अधिक सुंदर बनेगा। इसके अतिरिक्त सकाम और निष्काम पुरुष की कर्म दृष्टि में जो अंतर है वो भी निष्काम पुरुष के कर्म के अधिक अनुकूल है। सकाम पुरुष कर्म की ओर स्वार्थ दृष्टि से देखता है, मेरा ही कर्म और मेरा ही फल। इस दृष्टि के कारण यदि कर्म की ओर से उसका ध्यान थोड़ा हट भी गया तो उसमें उसे नैतिक दोष नहीं मालूम होता, बहुत हुआ तो व्यवहारिक दोष जान पड़ता है। परंतु निष्काम पुरुष की तो अपने कर्म के विषय में नैतिक कर्तव्य बुद्धि रहती है, अतः वो तत्परता से इस बात की सावधानी रखता है कि अपने काम में थोड़ी सी भी कमी न रह जाए, इसलिए भी उसका कर्म अधिक निर्दोष होगा। किसी भी तरह देखिए, फल त्याग अत्यंत कुशल एवं सफल तत्व सिद्ध होता है। अतः फल त्याग को योग अथवा जीवन की कला कहना चाहिए। यदि निष्काम कर्म की बात छोड़ दें तो भी प्रत्यक्ष कर्म में जो आनंद है वो उसके फल में नहीं है। स्वकर्म करते हुए जो एक प्रकार की तन्मयता होती है वो आनंद का एक झरना ही है। चित्रकार से कहिए चित्र मत बनाओ, इसके लिए तुम चाहे जितने पैसे ले लो, तो वो नहीं मानेगा। किसान से कहिए खेत पर मत जाओ, गाय मत चराओ, मोट मत चलाओ, तुम जितना कहोगे उतना अनाज तुम्हें दे देंगे। यदि वो सच्चा किसान होगा तो वो ये सौदा पसंद नहीं करेगा। किसान प्रातःकाल खेत पर जाता है, सूर्य नारायण उसका स्वागत करते हैं, पक्षी उसके लिए गाना गाते हैं, गाय बैल उसके आसपास घिरे रहते हैं, वो प्रेम से उन्हें सहलाता है, जो पेड़ पौधे लगाए हैं उनको भर नजर देखता है। इन सब कामों में एक सात्विक आनंद है। ये आनंद ही उस कर्म का मुख्य और सच्चा फल है। इसकी तुलना में उसका बाह्य फल बिल्कुल ही गौण है।
Geeta जब मनुष्य की दृष्टि कर्म फल से हटा देती है तो वो इस तरकीब से कर्म में उसकी तन्मयता सौ गुना बढ़ा देती है। फल निरपेक्ष पुरुष की कर्मगत तन्मयता समाधि की कोटि की होती है, इसीलिए उसका आनंद औरों से सौ गुना अधिक होता है। इस तरह देखें तो ये बात तुरंत समझ में आ जाती है कि निष्काम कर्म स्वतः ही एक महान फल है। ज्ञानदेव ने ये ठीक ही पूछा है, वृक्ष में फल लगते हैं, पर फल में अब और फल लगेंगे? इस देह रूपी वृक्ष में निष्काम सुधर्माचरण जैसा सुंदर फल लग चुकने के बाद अब अन्य किस फल की और क्यों अपेक्षा रखें? किसान खेत में गेहूं बोए और गेहूं बेचकर ज्वार की रोटी क्यों खाए? सुस्वादु केले लगाए और उन्हें बेचकर मिर्च क्यों खाए? अरे भाई, केले ही खाओ ना, पर लोकमत को ये स्वीकार नहीं। केले खाने का भाग्य पाकर भी लोग मिर्च पर ही टूटते हैं। Geeta कहती है, तुम ऐसा मत करो, कर्म ही खाओ, कर्म ही पियो और कर्म ही पचाओ। कर्म करने में ही सब कुछ आ जाता है। बच्चा खेलने के आनंद के लिए खेलता है, इससे उसे व्यायाम का फल सहज ही मिल जाता है, परंतु उस फल की ओर उसका ध्यान नहीं रहता, उसका सारा ध्यान उस खेल में ही रहता है। दूसरा अध्याय, खंड पांच, फल त्याग के दो उदाहरण। संत जनों ने अपने जीवन के द्वारा ये बात सिद्ध कर दी है। तुकाराम के भक्ति भाव को देखकर शिवाजी महाराज के मन में उनके प्रति बहुत आदर होता था। एक बार उन्होंने तुकाराम के घर पालकी भेजकर उनके स्वागत का आयोजन किया, परंतु तुकाराम को अपने स्वागत की ये तैयारी देखकर भारी दुख हुआ। उन्होंने अपने मन में सोचा, यही है मेरी भक्ति का फल, क्या इसी के लिए मैं भक्ति करता हूँ? उनको ऐसा प्रतीत हुआ मानो भगवान मान सम्मान का ये फल उनके हाथ में थमाकर उन्हें अपने से दूर हटाना चाहते हैं। उन्होंने कहा, जाणो नी अंतर टाड़ी सील कर कर तुझ लागली है खोड़ी पांडुरंगा बहुकुड़ी। मेरे अंतर को जानते हुए भी तुम मेरी झंझट टालना चाहते हो। हे पांडुरंग, तुम्हारी ये टेव बहुत बुरी है। भगवान, तुम्हारी ये टेव अच्छी नहीं। तुम मुझे ये घुंघची के दाने देकर टरकाना चाहते हो। मन में सोचते होगे कि इस आफत को निकाल ही न दूं, परंतु मैं भी कच्चा नहीं हूं। मैं तुम्हारे पांव पकड़कर बैठ जाऊंगा। भक्ति ही भक्त का स्वधर्म है और भक्ति में दूसरे तीसरे फलों की शाखाएं न फूटने देना ही उसकी जीवन कला है। पुंडलीक का चरित्र फल त्याग का इससे भी गहरा आदर्श सामने रखता है। पुंडलीक अपने माँ बाप की सेवा कर रहा था। उसकी सेवा से प्रसन्न होकर पांडुरंग उसकी भेंट के लिए दौड़े आए, परंतु पुंडलीक ने पांडुरंग के चक्कर में पड़कर अपने उस सेवा कार्य को छोड़ने से इनकार कर दिया। अपने माँ बाप की सेवा उसके लिए सच्ची ईश्वर भक्ति थी। कोई लड़का यदि दूसरों को लूट खसोट कर अपने माँ बाप को सुख पहुंचाता हो अथवा कोई देश सेवक दूसरे देश का द्रोह करके अपने देश का उत्कर्ष चाहता हो, तो दोनों की वो भक्ति भक्ति नहीं कहलाएगी, वो तो आसक्ति हुई। पुंडलीक ऐसी आसक्ति में फंसा नहीं।
उसने सोचा कि परमात्मा जिस रूप को धार कर मेरे सामने खड़ा हुआ है, क्या वो इतना ही है? उसका ये रूप दिखाई देने से पहले सृष्टि क्या प्रेत थी? वो भगवान से बोला, भगवान, आप स्वयं मुझसे मिलने के लिए आए, ये मैं जानता हूँ, पर मैं भी सिद्धांत को मानने वाला हूँ। आप ही अकेले भगवान हैं, ऐसा मैं नहीं मानता। मेरे लिए तो आप भी भगवान हैं और ये माता पिता भी। इनकी सेवा में लगे रहने के कारण मैं आपकी ओर ध्यान नहीं दे सकता, इसके लिए क्षमा कीजिए। इतना कहकर उसने भगवान को खड़े रहने के लिए एक ईंट सरका दी और स्वयं उसी सेवा कार्य में निमग्न हो रहा। तुकाराम इस प्रसंग को लेकर बड़े कुतूहल से विनोद पूर्वक कहते हैं, कहाँ रे प्रेमे मातलासी, उभे केले विठ्ठलासी, ऐसा कैसा रे तू ढीठ, मागे भिरका विली वीट। तू कैसा पागल प्रेमी है कि तूने विट्ठल को खड़ा रखा, तू कैसा ढीठ है कि तूने विट्ठल के लिए ईंट सरका दी। पुंडलीक ने जो ये भी सिद्धांत का उपयोग किया, वो फल त्याग की युक्ति का एक अंग है। फल त्यागी पुरुष की कर्म समाधि जैसी गंभीर होती है, वैसी ही उसकी वृत्ति व्यापक, उदार और सम रहती है। इस कारण वो विविध तत्व ज्ञान के जंजाल में नहीं पड़ता और न अपना सिद्धांत छोड़ता है। नान्यदस्तीति वादिनः, यही है, दूसरा बिल्कुल नहीं, ऐसे विवाद में वो नहीं पड़ता। ये भी है और वो भी है, परंतु मेरे लिए तो यही है, ऐसी उसकी नम्र और निश्चयी वृत्ति रहती है। एक बार एक गृहस्थ एक साधु के पास गया और उसने उससे पूछा, मोक्ष प्राप्ति के लिए क्या घर बार छोड़ना आवश्यक है? साधु ने कहा, नहीं तो। देखो, जनक जैसों ने जब राजमहल में रहकर मोक्ष प्राप्त कर लिया तो फिर तुम्हें ही घर छोड़ने की क्या आवश्यकता है? फिर दूसरा मनुष्य आया और साधु से उसने पूछा, स्वामी जी, घर बार छोड़े बिना क्या मोक्ष मिल सकता है? साधु ने कहा, कौन कहता है? घर में रहकर सेंत मेत में ही मोक्ष मिलता होता तो शुक जैसों ने जो घर बार छोड़ा, क्या वे मूर्ख थे? बाद में उन दोनों की जब एक दूसरे से मुलाकात हुई तो दोनों में बड़ा झगड़ा मचा। एक कहने लगा, साधु ने घर बार छोड़ने को कहा है। दूसरे ने कहा, नहीं, उन्होंने कहा है कि घर बार छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। तब दोनों साधु के पास आए। साधु ने कहा, दोनों बातें सही हैं, जैसी जिसकी भावना वैसा ही उसका मार्ग, और जिसका जैसा प्रश्न वैसा ही उसका उत्तर। घर छोड़ने की जरूरत है यह भी सत्य है, और घर छोड़ने की जरूरत नहीं है यह भी सत्य है। इसी का नाम है भी सिद्धांत। पुंडलीक के उदाहरण से ये मालूम हो जाता है कि फल त्याग किस मंजिल तक पहुंचने वाला है। तुकाराम को जो प्रलोभन भगवान देना चाहते थे, उससे पुंडलीक वाला लालच बहुत ही मोहक था, परंतु वो उस पर भी मोहित नहीं हुआ। यदि हो जाता तो फंस जाता। अतः एक बार साधन का निश्चय हो जाने पर फिर अंत तक उसका आचरण करते रहना चाहिए। फिर बीच में प्रत्यक्ष भगवान के दर्शन जैसी चीज खड़ी हो जाए तो भी उसके लिए साधन छोड़ने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। देह बची है, वो साधना के लिए ही है। भगवान का दर्शन तो हाथ में ही है, वो जाता कहाँ है? सर्वात्म कपण माझे हिरोनी ने तो कोण मनी भक्तिची आवड़ी। मेरा सर्वात्म भाव कौन छीन ले जा सकता है? मेरा मन तो तेरी भक्ति में रंगा हुआ है। इसी भक्ति को प्राप्त करने के लिए हमें ये जन्म मिला है।
माम ते संगोस्तु कर्मणि। इस Geeta वचन का अर्थ यहाँ तक जाता है कि निष्काम कर्म करते हुए अकर्म की अर्थात अंतिम कर्म मुक्ति की यानी मोक्ष की भी वासना मत रख। वासना से छुटकारा ही तो मोक्ष है। मोक्ष को वासना से क्या लेना देना। जब फल त्याग इस मंजिल तक पहुंच जाता है तब समझो कि जीवन काल की पूर्णिमा सध गई। अध्याय दो, खंड छह, आदर्श गुरुमूर्ति। शास्त्र भी बतला दिया, कला भी बतला दी, किंतु इतने से पूरा चित्र आंखों के सामने खड़ा नहीं होता। शास्त्र निर्गुण है, कला सगुण है, परंतु सगुण भी साकार हुए बिना व्यक्त नहीं होता। केवल निर्गुण जिस प्रकार हवा में रहता है, उसी प्रकार निराकार सगुण की हालत भी हो सकती है। इसका उपाय है जिसमें गुण मूर्तिमान हुए हैं उसका दर्शन। इसीलिए अर्जुन कहता है, भगवान आपने जीवन के मुख्य सिद्धांत बता दिए, उन सिद्धांतों को आचरण में लाने की कला भी बतला दी, तो भी इसका स्पष्ट चित्र मेरे सामने खड़ा नहीं होता। अतः मुझे अब चरित्र सुनाइए, ऐसे पुरुषों के लक्षण बताइए जिनकी बुद्धि में सांख्य निष्ठा स्थिर हो गई है और फल त्याग रूपी योग जिनकी रग रग में व्याप्त हो गया है, जिन्हें हम स्थित प्रज्ञ कहते हैं, जो फल त्याग की पूरी गहराई दिखलाते हैं, कर्म समाधि में मग्न हैं और निश्चय के महामेरु हैं। वे बोलते कैसे हैं, बैठते कैसे हैं, चलते कैसे हैं, यह सब मुझे बताइए। वह मूर्ति कैसी होती है, उसे कैसे पहचाने, ये सब कहिए भगवान। इसके लिए भगवान ने दूसरे अध्याय के अंतिम अठारह श्लोकों में स्थित प्रज्ञ का गंभीर और उदात्त चरित्र चित्रित किया है। मानो इन अठारह श्लोकों में Geeta के अठारह अध्यायों का सार ही एकत्र कर दिया है। स्थित प्रज्ञ Geeta की आदर्श मूर्ति है। यह शब्द भी Geeta का अपना स्वतंत्र है। आगे पांचवें अध्याय में जीवन मुक्त का, बारहवें में भक्त का, चौदहवें में गुणातीत का और अठारहवें में ज्ञान निष्ठ का ऐसा ही वर्णन आया है। परंतु स्थित प्रज्ञ का वर्णन इन सबसे अधिक सविस्तर और खोलकर किया है। उसमें सिद्ध लक्षण के साथ साथ साधक लक्षण भी बताए हैं। हजारों सत्याग्रही स्त्री पुरुष सायंकालीन प्रार्थना में इन लक्षणों का पाठ करते हैं। यदि प्रत्येक गांव में और प्रत्येक घर में ये पहुंचाए जा सके तो कितना आनंद होगा। परंतु पहले ये हमारे हृदय में बैठें तो फिर बाहर अपने आप पहुंच जाएंगे। नित्य पाठ की चीज यदि यांत्रिक हो गई तो फिर वह चित्त में अंकित होने की बजाय मिट जाती है। पर यह दोष नित्य पाठ का नहीं, मनन न करने का है। नित्य पाठ के साथ साथ नित्य मनन और नित्य आत्म परीक्षण आवश्यक है। स्थित प्रज्ञ यानी स्थिर बुद्धि वाला मनुष्य, यह तो उसका नाम ही बता रहा है, परंतु संयम के बिना बुद्धि स्थिर कैसे होगी? अतः स्थित प्रज्ञ को संयम मूर्ति बताया गया है। बुद्धि हो आत्मनिष्ठ और अंतर्बाह्य इंद्रियां हो बुद्धि के अधीन, यह है संयम का अर्थ। स्थित प्रज्ञ सारी इंद्रियों को लगाम चढ़ाकर उन्हें कर्मयोग में जोतता है। इंद्रिय रूपी बैलों से वह निष्काम स्वधर्माचरण की खेती भली भांति करा लेता है। अपना प्रत्येक श्वासोच्छ्वास वह परमार्थ में खर्च करता है।
यह इंद्रिय संयम सरल नहीं है। इंद्रियों से बिल्कुल काम ही न लेना एक तरह आसान हो सकता है। मौन, निराहार आदि बातें इतनी कठिन नहीं है। इससे उल्टे इंद्रियों को खुला छोड़ देना तो सबके लिए सदा सधाया ही है। परंतु जिस प्रकार कछुआ खतरे की जगह अपने सभी अवयवों को भीतर खींच लेता है और बिना खतरे वाली जगह पर उनसे काम लेता है, उसी तरह विषय भोगों से इंद्रियों को समेट लेना और परमार्थ के काम में उनका उचित उपयोग करना, यह संयम कठिन है। इसके लिए महान प्रयत्न की जरूरत है। ज्ञान भी चाहिए, परंतु इतना होने पर भी ऐसा नहीं है कि वह हमेशा अच्छी तरह सध ही जाएगा। तब क्या हम निराश हो जाएं? नहीं, साधक को कभी निराश नहीं होना चाहिए। वह साधना की अपनी सब युक्तियां काम में लाए और फिर भी कमी रह जाए तो उसमें भक्ति जोड़ दे। यह बड़ा कीमती सुझाव भगवान ने स्थित प्रज्ञ के लक्षणों में दिया है। हाँ, वह दिया है गिने गिनाए शब्दों में ही, परंतु ढेरों व्याख्यानों की अपेक्षा वह अधिक कीमती है, क्योंकि जहां भक्ति की अचूक आवश्यकता है वहीं वह उपस्थित की गई है। स्थित प्रज्ञ के लक्षणों का सविस्तार विवरण हमें आज यहाँ नहीं करना है, परंतु हम अपनी इस सारी साधना में भक्ति का अपना निश्चित स्थान कहीं भूल न जाएं, इसलिए उसकी ओर ध्यान दिला दिया। पूर्ण स्थित प्रज्ञ इस जगत में कौन हो गया सो तो भगवान ही जाने, परंतु सेवा परायण स्थित प्रज्ञ के उदाहरण के रूप में पुंडलीक की मूर्ति सदैव मेरी आंखों के सामने आती रहती है। वह मैंने आपके सामने रख ही दी है। अच्छा, अब स्थित प्रज्ञ के लक्षण पूरे हुए, दूसरा अध्याय भी समाप्त हुआ। निर्गुण सांख्य बुद्धि, सगुण योग बुद्धि और साकार स्थित प्रज्ञ मिलाकर संपूर्ण जीवन शास्त्र। इसमें से ब्रह्म निर्वाण यानी मोक्ष के सिवा दूसरा क्या फलित हो सकता है?